राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज संडे का दिन है, आज पच्चीस जून है। आज मैं आपको एक विशेष जानकारी दूंगी। सबसे पहले एक टिप दूंगी आपको। आज संडे की टिप ये है कि आज के दिन अगर जिसका भी सूर्य वीक है उसे आज के दिन सूर्य के लिए संडे के दिन नमक कम खाएं। किसी भी मील में या अपनी ब्रेकफास्ट में या लंच में या डिनर में आप ट्राई करें कि नमक कम से कम खाएं। उसके बाद मैं आपको एक जानकारी दूंगी, विशेष जानकारी जो कि हमारे नवरात्रे चल रहे हैं, मैं उनके लिए आपको एक विशेष जो गुप्त नवरात्रे चल रहे हैं मैं उसके बारे में आपको जानकारी दूंगी। आज उसके बारे में कुछ विशेष उपाय दूंगी। और ये नवरात्रे स्टार्ट होते हैं, हर साल ये आते हैं, ये आते हैं शुक्ल पक्ष के प्रतिभा तिथि को। ये ऑलवेज अब अब स्टार्ट हुए हैं, ये उन्नीस जून से लेकर सत्ताईस जून तक है। आप मैं इस बार लेट हो गई आपको जानकारी देने के लिए, सो अब मैं आपको कुछ उपाय दूंगी, आप कर सकते हैं। आप अब भी तीन चार दिन पड़े हैं, आप ये गुप्त जो उपाय हैं ये आप करके देखें। ये उपाय आपके लिए बहुत लाभदायक रहेंगे, आप करके देखें। सबसे पहले आ, ये जो गुप्त नवरात्र हैं ये किए किस लिए जाते हैं? ये किए जाते हैं जो हमारे महा महादेवियां हैं उनको आ, उनकी सिद्धि पाने के लिए ये गुप्त तरीके से हम उनको उनकी पूजन करते हैं। हम गुप्त तरीके से उनका पूजन करते हैं कि हमें अपने मंत्रों और चीज़ों का सिद्धि हो सके। सो, आपको पहला पहला उपाय क्या है? पहला उपाय हमें क्या करना है, हमें लाल रंग के फूल दुर्गा माता जी को अर्पण करने हैं। जब भी हम पूजा करें, हमें वैसे तो पूरे नव नौ के नौ दिन नौ नवरात्रों को की पू, को पूजा करना चाहिए। नौ दिनों में आ, माता दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। इससे हमारा भाग्य उदय होगा और हमारे हमें सौभाग्यवती होने का वर मिलता है। स्पेशली लेडीज को इस पूजा ये पूजा करनी चाहिए। हमें करना क्या है, हमें जब भी हम पूजा करें थाली में लाल फूल लें, माता की आरती आराधना करें और वो फूल माता को अर्पित करें। उसके बाद हमें क्या करना है, माता के एक सौ आठ नाम माला है जो उसका जाप करना है। इससे भी हमारा भाग्य उदय होगा। सेकंड, जब भी हम आ, अपने घर में धन चाहते हैं, समृद्धि चाहते हैं, उसके लिए हमें दूसरा उपाय क्या करना है, वो हमें ये करना क्या है कि हमें महालक्ष्मी जी को, हमें लक्ष्मी माता के आगे कमल का एक फूल अर्पित करना है, उससे भी हमारा भाग्य उदय होगा। तीसरा उपाय तीसरा उपाय ये है कि हमें ये नौ के नौ दिन, नौ नवरात्रों के दिनों में सरसों के तेल का दिया जलाना है। सरसों के तेल का दिया जलाकर दुर्गा माँ की आराधना करनी है, दुर्गा माता को याद करना है, उनके मंत्रों का जाप करना है। इससे आपकी सिद्धि होगी।
उसके बाद चौथा उपाय, चौथा उपाय ये है, हमें करना क्या है, हमें एक पांच गोमती चक्र लेने हैं। हमें किसी मंदिर में जाना है, दुर्गा माता की मूर्ति के आगे वो लाल कपड़ा बिछाकर वो पांच गोमती चक्र हमें माता को अर्पित करने हैं और अपनी इच्छा, उनके मनोकामना उनके आगे रखनी है। पांचवा उपाय, लास्ट बट not least, ये उपाय क्या है, हमें करना क्या है, हमें इन नौ दिनों के बीच में हमें जो माता की पूजा करनी है उसमें श्रृंगार का सामान ज़रूर माता रानी को अर्पित करना है। हमें किसी भी मंदिर में जाकर माता की मूर्ति के आगे हमें श्रृंगार का सामान अर्पित करना है, इससे भी हमारा भाग्य उदय होगा। और माता रानी को हमें श्रृंगार का सामान अर्पित करना है, इससे हमारा क्या होता है, हमें माता रानी से वर मिलता है, हमें माता रानी और शिव जी से वर मिलता है सौभाग्यवती रहने का। और हम हम हमारे पति की आयु लंबी होती है, हमें सौभाग्यवती होने का वर मिलता है। और घर से घर में कोई भी कमी नहीं होती, घर में धन दौलत और बीमारी जाती है, धन दौलत आती है हमारे घर में बर। अब मैं आपको कुछ शारीरिक और शरीर, अगर आप बीमार रहते हैं, शरीर से संबंधित आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं, शारीरिक प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बीमारी से निजात नहीं मिल रहा है, तो ये नौ दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं। आप कर क्या सकते हो, आपको करना क्या है, आपको कालिका स्तोत्र का पाठ करना है। इससे आपके शारीरिक और कोई भी काम रुक रहे हैं, कोई भी काम बन नहीं रहे हैं, उसके रिलेटेड भी ये आपका आपकी आपको इसकी में समस्या मिलेगी। ये नौ दिन आपको कालिका स्तोत्र का पाठ जरूर करना है। जिस भी लोगों को शरीर से प्रॉब्लम आ रही है, कोई काम नहीं बन रहा है, आपको रास्ता नहीं दिख रहा है और काम बनते बनते रुक जाता है। दूसरा दूसरा कौन सा उपाय है ये कालिका स्तोत्र के रिलेटेड, आपको क्या करना है, आपको काली माता के मंदिर में जाकर दो मुखी घी का दिया जलाकर आना है। इससे भी आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी और कोई भी रुका हुआ काम है, कोई भी काम आपका बन नहीं रहा है, कोर्ट कचहरी के काम है, वो अवश्य पूरे होंगे और आपको काली माता खुद साथ जाकर वो काम पूरे करेंगे।
बताऊंगी।
सो, कि हमें अपने घर में इन नौ दिनों में क्या क्या वस्तुएं लानी चाहिए जिससे हमारा भाग्य उदय होगा और हमारे घर में लक्ष्मी जी आएंगी। ये क्या क्या चीज़ें हैं, मैं छह चीज़ें आपको छह वस्तुएं बताऊंगी, वो आप अगर अपने घर में लाते हैं तो आपका भाग्य उदय होगा। सबसे पहली, हमें कमल के फूल की तस्वीर, अगर हम कोई भी डेकोरेशन का सामान लाना ही चाहते हैं तो कमल के फ्लावर की तस्वीर आप अपने घर में इन दिनों नौ दिनों में ज़रूर लेके आए, इससे आपका भाग्य उदय होगा, लक्ष्मी जी खुशी खुशी हमारे घर आएंगी। उसके बाद सेकंड चीज़ वो है लक्ष्मी माता की तस्वीर। अगर आपकी लक्ष्मी माता की तस्वीर फट गई है, खराब हो गई है, तो आज के ये नौ दिनों में आप तीसरा तीसरी चीज़ वो है मोर पंख।
उसके बाद
मोर पंख हम इन नौ दिनों में ज़रूर अपने घर में लेके आए, जिससे हमारे घर से नेगेटिविटी जाएगी। जो मोर होता है, मोर पंख होता है, वो हमारे घर में से नेगेटिविटी निकालता है। और चौथी चीज़ चौथी चीज़ ये है कि हमें आज इन नौ दिनों में कोई भी चांदी का एक सिक्का हमारे घर में ज़रूर लाना चाहिए, जिससे हमारे घर में बरकत होगी, चंद्रमा ठीक होगा और हमारे घर में सेविंग्स होगी। और एक उसके बाद हमें क्या ले लाकर लेके आना चाहिए, हमें सोने का सिक्का भी अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, आप इतनी क्षमता में हैं, तो आपको एक सोने का सिक्का भी इन नौ दिनों में लेकर आना चाहिए और माता के सामने उसको पूजा करके उसकी अपने लॉकर में उसको स्थापित कर देना चाहिए और इससे भी आपके घर में बरकत बनी रहेगी। उसके बाद लास्ट बट not least जो है छठी चीज, छठी चीज है ये हमारे भाग्य उदय में बहुत, भाग्य उदय में भी हमारे घर में बरकत, सौभाग्यवती, हमारे घर में हेल्थ रिलेशन करने के लिए इससे माता वैसे भी प्रसन्न होती हैं। वो कौन सी चीज़ है जो हमें अपने घर में लानी चाहिए जिससे माता प्रसन्न होती हैं और हमारा भाग्य उदय होता है, हमें सौभाग्यवती होने का वर मिलता है, वो है सोलह सोलह वस्तुओं, सोलह श्रृंगार का सामान। सोलह श्रृंगार का सामान जैसे सिक्सटीन चीज़ें होनी चाहिए उसमें, लिपस्टिक, नेल पॉलिश, कुछ भी सोलह चीज़ें ले ले। सोलह श्रृंगार का सामान आपको अपने घर में ज़रूर लाना है। उसको यूज़ करें, उसको पहले माता के सामने अर्पित करें और उसको यूज़ करें सो that आपका भाग्य उदय हो और आपको सौभाग्यवती होने का वर।
Radhe friends.
Thank you for watching my video. Please मेरे चैनल को ऐसे ही लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर किया कीजिए और ऐसे ही मेरे चैनल को आप सपोर्ट करते रहें जैसे आप अब कर रहे हैं। धन्यवाद सबका जिस जिसने मेरे चैनल को सपोर्ट किया है। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए और जो मैं जानकारी देती हूँ उसके बारे में ज़रूर कमेंट में बताएं कि आपको मेरी जानकारी कैसी लगती है।